हेलो गाईस सौगत एक और निव वीडियो पे तो आज की वीडियो में हम लोग फिर से के रहे माइन का सर्वेबल तो इस वाले वीडियो में हम लोग ढूडने वाले नेधर फोर्ट्रेस को तो यहां पे अब हम लोग फाइनली काफी ज्यादा करीब हैं एंटर ड्रेंगल को म पर नुण दबा देना तो उसे काफी जैधा मोटिमेशन मिलत वर काफी मत आता है टो यहां पर नेधर फोर्ट्रेस दूणने के दो तरह तरीक हैं पहला तरीका है कि यहन् simply मिन वडन का इक कॉपी बना दो और उसमें नैधर फोर्ट्रेस को लोकेट कर दो और ओर और वर जैसे कि यह माइशाफ की तरह होती है वैसे नेधर फोट्रेस और मलब थोड़ा सा तो दूर रहती है में जहां पर आप स्वान होते हो लेकिन इतना दूर भी नहीं मिल जाती है इतना रियर नहीं होती है कि मिलना ही मुश्किल हो जाए लेकिन अगर आप थोड़ा बहुत माइन करते रहो वैसे नेधर राइट कि आप माइन करते रहो तो आपको शायद मिल सकती है तो यहाँ पर चलो guys explore करते हैं नेधर फोट्रेस में क्या क्या हो और basically हम लोग आए हैं blazing rod के लिए जिसके लिए हमे चेक करें तो guys यहाँ पर diamond है तो diamond मलब काफी है में पर फिर भी काफी अच्छी चीछत है और यहाँ पर diamonds हो तो मज़ा आजएगा तो यहाँ पर है horse का armor जो की में को बहुत मिल चुके हैं दो अलड़ी पढ़े हैं I think में बपस तो हम लोग घर जा के घोड़ों पर लगाएं और थोड़ा बहुत यहाँ पर कुछ नहीं है snowfall हो रही guys तो यहाँ पर हमारे PC में थोड़ा का lag आ रहा है I think तो इसका भी जल snowfall हो रही guys तो देखते हैं अभी हमें आगे जाना है तो आगे यहाँ पर आ चुके हम भूमते फिरते नैधरवाट के पास तो नैधरवाट आए तो यहाँ पर हम लोगों टिकेक्स ते करना पड़ेगा तो guys मैंने ले लिए तो यहाँ पर आ चुका है blaze तो guys finally हम लोग blaze rod के करीब पहुंच चुके हैं तो इनको मारना है काफी बड़ी job तो देखते हैं तो सबसे वैसे मेरा बहु काफी ज़्यदा पारफुल है और मैंन इसमें इंफिनिटी इंचांटन लगा रखिये मलब इंफने इंफने आरोस रहेंगे लेकिन फिर भी में को तोड़ा बहुत तो डर रहता है और वैसे मैंने गाइस बता दूं मैंने नेदराइट का आर्मर पहना है जो की पिछली वीडियो में मैंने बनाय था लेकिन फिर और वह भी एंचांटेड है लेकिन फिर भी मैं हैड़न फाइट लेना नहीं चारा है तो अभी देखता हूं मैं तोड़ा बहुत फाइट लेने के बारे में क्यूंकि मेंको खास डैमेज हो नहीं रहा है और यहां पे मैंने फाइर एक्सपेक्ट भी लगा रहा है वैसे बाग आग कर दी और मेंको फाइनली इन्होंने पहला हिट मार दिया तो काभी अच्छा हिट था तो मेंको भूग लगी कि बस और कुछ नहीं होगा वैसे फाइर एस्पेक्ट लगानी के बाद में और काफी तगड़ी मैंने चांड में लगा रहे कि यह काभी तगड़ा हो सलग तो कर दो के अच्छा उससे मंसे आग को कर दी-पोरी चाम आख मैं तो फायिनली मैं ने काफी सारी इसमें चांड प्लेज बास कर दी है जंपन हो में तो नहीं कम कर दो क्या निकवस हो पकड़ाईंगे अगर चार पांस तो एक साथ मनने देख सकता हूं वैसे जोग आ टूल्स पढ़ें तो यहां पर finally हम लोगोंने सारे blaze को मार दे जितने मलब हमें चाहिए थे तो हम लोग आ चुके घर तो यह है वो सारी loot जो हमने नैधर फोटरेस से करी है और एक diamond मिला basically मलब हाइलेट्स तो बाकि आर्मर मिला जो की काफी मुश्किल से मिलता है और यहां पर हमने 20 blaze rod मलब काफी जदा है वैसे blaze rod 20 करनी और एक green stand हम लोग बना लेते हैं ताकि हम लोग यहां पर portions बना पाएं तो गाइस चलो अब हम लोग farming करते हैं तो यहां पर मैं soul sand लगा देता हूं तो यहां पर मैं ज़्यादा फैंसी सा नहीं बना रहा इसके लिए तो यहां पर हमें चाहिए नेधर वोग तो यहां बस मैं फाम सा बना देता हूं और बाद में तोड़ दूँगा जब बड़ी हो जाएगी तो इसलिए मैं ज्यादा बड़ा फाम नहीं बना रहा हूँ और क्यूब में ज्यादा नेधरवोट है भी नहीं ज्यादा लगाने के लिए और ज्यादा सोल्सेंड भी मैं लेके नहीं आ रहा था वैसे चैस्ट में पढ़ ही है कि पिछली वीडियो उसमें जब मैं आइरन फार्म बनाना था मैं कुछ होल सेंस चाहिए था तब के लिए मैं लेकर आया था वैसे लेकिन हम पे नेधर वोट ज्यादा है नहीं है तो अभी मैं कुछ कर नहीं सहता है तो काफी ज्यादा आइरन कोलम स्पॉन हो रहे हैं क्यों मैंने ट्रेडिंग हॉल बना रहा है तो यहां पे उनसे ट्रेडिंग करते हैं कि इतना सारक मेरे पे फेरे क्या है और व्यद्ध कि ट्रेट नि करते हैं करती है अगर रिवर्श डैमन की दिर्फर मज़ा आजएगा माल अंदा में और त्याम्य ignment 2 लेकिन रोगोग ट्रे आमे वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और चैनल को मलब बूम बाम कर देना थैंक यू मिलते नेक्स वीडियो